Hi friends, Rasoi for Everyone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं अलसी की लड्डू बनाने जा रही हूँ। खाने में जितना टेस्टी है उतना ही आसान है इसे बनाना। अलसी की लड्डू बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। चलिए देखते हैं अलसी की लड्डू कैसे बनाते हैं। अलसी की लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले मैं गैस पे एक पैन रखूँगी। पैन में एक कप अलसी डालूँगी। अलसी डालकर इसे मीडियम फ्लेम पे इसे रोस्ट करूँगी। ये जब अलसी जब चटकने लगे तो पता चलता है कि अलसी मेरा अच्छा से भून रहा है। देखिए अलसी रोस्ट हो गया है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। उसी पैन में आधा कप मैं तिल डालूँगी। तिल डालकर इसे भी मीडियम फ्लेम पे रोस्ट कर लूँगी। ये चटकने की आवाज़ आ रही है, इसमें भून गया है। अब मैं इसे भी एक प्लेट में निकाल लूँगी। ये सभी को ठंडा होने दूँगी। तब तक मैं उसी पैन में मूंगफली डालूँगी। मूंगफली डालकर इसे भी मैं रोस्ट कर लूँगी मीडियम फ्लेम पे। मूंगफली आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मूंगफली भी भून गया है। अब मैं इसे भी एक प्लेट में निकाल लूँगी। इसे भी मैं ठंडा होने दूँगी। उसी पैन में दो से तीन चम्मच घी डालूँगी। घी डालकर, बादाम डालकर उसे भी मैं थोड़ा सा रोस्ट करूँगी। बादाम थोड़ा सा रोस्ट हो गया है। अब मैं उसी में काजू डाल दूँगी। बादाम और काजू आप अपने अनुसार डालें, कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। देखिए काजू और बादाम मेरा भुन गया है। अब मैं इसे भी एक कटोरे में निकाल लूँगी। मूंगफली मेरा ठंडा हो गया है। अब मैं इसे मूंगफली से छिलका निकाल लूँगी। छिलका बहुत ही आसानी से निकल जाता है। देखिए मूंगफली मेरा तैयार है। अब मैं एक ग्राइंडर जार लूँगी। ग्राइंडर जार में भुना हुआ अलसी डालूँगी। उसी में तिल डालूँगी भुना हुआ। इसे मैं पीस लूँगी। पूरा एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इसे मैं दरदरा पीस लूँगी। दरदरा पीस ली हूँ। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। उसी जार में मूंगफली डालकर उसे भी पीस लूँगी। दरदरा पीस ली हूँ। अब मैं इसे भी उसी प्लेट में मैं निकाल लूँगी। अब मैं उसी जार में मैं बादाम और काजू भून कर रखे थे, उसे भी डालकर मैं दरदरा पीस लूँगी। पीस गया है। अब मैं उसी प्लेट में सभी को निकाल लूँगी। अब मैं उसी में इलायची पाउडर डालूँगी थोड़ा सा। अब मैं सभी को मिक्स करूँगी। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लूँगी। मिक्स हो गया है। अब मैं इसे साइड में रख लूँगी। जिस पैन में मैं काजू और बादाम भुनी थी, उसी में मैं एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा गुड़ डालूँगी। डालकर उसे लगातार चलाते रहूँगी। गुड़ को तब तक चलाते रहूँगी जब तक गुड़ मेरा अच्छी तरह से पिघल ना जाए। सभी गुठलियाँ इसमें ख़त्म ना हो जाए तब तक मैं गुड़ को लगातार चलाते रहूँगी और इसे मीडियम फ्लेम पे गुड़ को पिघलाऊँगी। गुड़ लगभग पिघल गया है। इसे थोड़ी देर और पिघलाऊँगी। देखिए गुड़ मेरा पिघल गया है, थोड़ा थोड़ा इसमें से बबल निकल रहा है। अब मैं गैस बंद कर दूँगी और जो मैंने मिक्स करके रखी थी, उसे मैं डालकर इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। गैस से उतार के मैं नीचे रख ली हूँ। अब मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। अलसी की लड्डू बहुत ही हेल्दी होता है। आप इसे एक बार बनाइए और खाइए, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अब मैं इसे इकट्ठा एक साइड कर लूँगी ताकि ये जल्दी ठंडा ना हो। अब मैं लड्डू बनाऊँगी। थोड़ा गर्म रहे तभी मैं लड्डू बनाना स्टार्ट कर दूँगी, क्योंकि ज़्यादा ठंडा हो जाने के बाद लड्डू नहीं बन पाएगा, इसलिए मैं इसे जल्दी जल्दी लड्डू बना लूँगी। प्लीज़ मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए कि मेरा वीडियो कैसा लगा। आप इसे एक बार बनाइए और खाइए, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। देखिए सभी लड्डू मैं बना ली हूँ, लड्डू मेरा तैयार है। प्लीज़ मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching.